नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम 15-16 अक्टूबर को होने वाली UP triple S C P E T परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। तो वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए हुए बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन, आनुवांशिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, आनुवांशिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो हमारे ऑप्शन है रॉबर्ट हुक, अरस्तु, Isaac Newton, Gregor John Mendel. तो आप जानते हैं दोस्तों, आनुवांशिकी के जनक के रूप में ग्रेगर जॉन मेंडल को जाना जाता है। और ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर के पौधे पर अपने प्रयोग किए थे और मटर का बोटानिकल नेम दोस्तों पाइसम सटाइवम होता है। ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर के पौधे पर अपने प्रयोग किए थे और मटर का बोटानिकल नेम की अगर बात करें तो दोस्तों मटर का बोटानिकल नेम होता है पाइसम सटाइवम। उसके बाद दोस्तों रॉबर्ट हुक, आप जानते हैं जब हम लोग बायोलॉजी की क्लास पढ़ रहे थे दोस्तों तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कार्क की काट में रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने की। उसके बाद अरस्तु दोस्तों, ये भी आप लोग पढ़ चुके हैं, अरस्तु ने जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान की खोज, जंतु विज्ञान के जन्मदाता अरस्तु को कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों आइजैक न्यूटन, आइजैक न्यूटन आप जानते हैं कि गति के नियम के प्रतिपादक आइजैक न्यूटन थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, इनमें से कौन सा उपन्यास जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है? तो दोस्तों इसमें से कौन सा उपन्यास ऐसा है जिसकी रचना जयशंकर प्रसाद ने की? दोस्तों आप जानते हैं कि छायावादी युग के चार स्तंभों में से एक माने जाने वाले जयशंकर प्रसाद, इनकी रचना कंकाल है। दोस्तों कंकाल जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित रचना है और कंकाल की रचना इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में की थी। कंकाल की रचना जयशंकर प्रसाद ने उन्नीस सौ उनतीस में की। और अगर हम जयशंकर प्रसाद की अन्य रचनाओं की बात करें तो दोस्तों इन्होंने बहुत सी रचनाएं की हैं, जिनमें कंकाल, तितली, इरावती, तितली, इरावती दोस्तों, उसके बाद आंसू, लहर, झरना और कामायनी दोस्तों। और जो इनका इरावती है वो दोस्तों अपूर्ण है। उसके बाद अगर हम पुनर्नवा की बात करें दोस्तों, पुनर्नवा आप जानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर की और रंगभूमि की रचना मुंशी प्रेमचंद जी ने की है दोस्तों। उसके बाद हमारा तीसरा क्वेश्चन है, मई 2022 में क्वाड लीडर समिट किस देश में आयोजित किया गया? दोस्तों क्वाड लीडर समिट 2022 में कहाँ आयोजित किया गया, ये हमारा क्वेश्चन है। दोस्तों आप जानते हैं कि क्वाड के सदस्य देश जो हैं वो चार हैं, भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। जो हमारे ऑप्शन हैं दोस्तों यही क्वाड के सदस्य देश हैं। तो इनमें से किस देश में क्वाड की 2022 की जो बैठक हुई है वो कहाँ हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा जापान दोस्तों। जापान आप जानते हैं दोस्तों, जापान की राजधानी टोक्यो है और अगर जापान के पीएम की बात करें तो फूमियो किशिदो हैं। तो दोस्तों जापान के पीएम फूमियो किशिदो हैं। उसके बाद अगर अमेरिका की बात करें दोस्तों तो अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी और अमेरिका के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडेन हैं। और ऑस्ट्रेलिया दोस्तों आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। और ऑस्ट्रेलिया के अगर हम पीएम की बात करें तो दोस्तों Anthony Albanese, Anthony Albanese Australia के पीएम हैं दोस्तों। और भारत के बारे में आप जानते ही हैं दोस्तों।
तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद दोस्तों हमारा आज का चौथा क्वेश्चन है, गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2022 का खिताब जीता, उप विजेता का खिताब किस टीम ने जीता? तो दोस्तों गुजरात टाइटंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच में फाइनल मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला गया, जिसमें गुजरात टाइटंस ने खिताब जीता और उप विजेता का खिताब राजस्थान रॉयल्स ने जीता। दोस्तों अगर हम गुजरात टाइटंस की बात करें तो ये गुजरात टाइटंस के कप्तान हार्दिक पांड्या थे और राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान संजू सैमसन थे। दोस्तों पर्पल कैप पर्पल कैप के विजेता राजस्थान रॉयल्स टीम के प्लेयर और इन भारतीय टीम के भी खिलाड़ी हैं यजुवेंद्र चहल, इन्होंने 27 विकेट लिए थे आईपीएल में, इसलिए इन्हें पर्पल कैप के अवार्ड से नवाजा गया। और अगर ऑरेंज कैप की बात करें तो राजस्थान रॉयल्स के ओपनर और इंग्लैंड टीम के खिलाड़ी जोस बटलर को ऑरेंज कैप से सम्मानित किया गया। उसके बाद दोस्तों ये आईपीएल 2022 पंद्रहवां संस्करण था। बहुत ध्यान से पढ़ना दोस्तों, कौन सा संस्करण था? पंद्रहवां संस्करण था। और दोस्तों इस पंद्रहवें संस्करण में दस टीमें दस टीमों ने भाग लिया था, जिसमें दो नई टीमें थीं, एक गुजरात टाइटंस और एक Lucknow super giants. Lucknow super giants के कप्तान दोस्तों के एल राहुल, लोकेश राहुल थे। तो उसके बाद हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन हमारा है, ओमान की राजधानी क्या है? तो दोस्तों ओमान की राजधानी आप जानते हैं कि मस्कट ओमान की राजधानी है। उसके बाद अगर हम कीव की राजधानी की बात करें तो दोस्तों कीव जो है वो यूक्रेन की राजधानी है और दोहा कतर की राजधानी है और दोस्तों नूर सुल्तान कजाकिस्तान की राजधानी है। ये भी क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद दोस्तों हमारा छठवां क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस आप जानते हैं हॉकी के जादूगर मेजर ध्यान ध्यानचंद्र की पुण्यतिथि पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है और ये उनतीस अगस्त को मनाई जाती है। तो दोस्तों राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। उसके बाद हम अगर सात अगस्त की बात करें तो दोस्तों भाला फेंक दिवस इसी दिन टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल नीरज चोपड़ा ने जीता था, इसलिए सात अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया जाता है। तेईस जनवरी दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म दिवस पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है और दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है दोस्तों। उसके बाद हमारा सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों आप जानते हैं कि लिंगराज मंदिर गंग वंश के शासकों द्वारा निर्मित किया गया था। गंग वंश के शासकों ने लिंगराज मंदिर का निर्माण किया था और ये मंदिर भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है दोस्तों, लिंगराज मंदिर, और ये शिव को समर्पित मंदिर है दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम की आत्मकथा है? दोस्तों ये जो हमारे चार ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से कौन सी पुस्तक मैरी कॉम की आत्मकथा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हमारे हैं playing it my way, the test of my life, उसके बाद तीसरा है अनब्रेकेबल एंड ऑटोबायोग्राफी, उसके बाद चौथा है मास्टरमाइंड। तो आप जानते हैं दोस्तों अनब्रेकेबल एंड ऑटोबायोग्राफी मुक्केबाज मैरी कॉम की आत्मकथा है, हमारा आंसर नंबर तीन सही होगा। और अगर हम प्लेइंग it my वे की बात करें तो दोस्तों प्लेइंग it my वे आप जानते हैं ये सचिन तेंदुलकर की ऑटोबायोग्राफी है। The test of my life Yuvraj Singh की पुस्तक है। और मास्टरमाइंड्स दोस्तों विश्वनाथन आनंद, शतरंज के जादूगर। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत रत्न पाने वाले उद्योगपति, पहले उद्योगपति दोस्तों कौन थे? भारत रत्न पाने वाले पहले उद्योगपति दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा जे आर डी टाटा। दोस्तों आप जे आर डी टाटा, जहांगीर रतनजी दादा भाई टाटा इनका पूरा नाम है, और जे आर डी टाटा को उन्नीस सौ बानवे में दोस्तों इन्हें उन्नीस सौ बानवे में भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और इन्हीं के नाम पर झारखंड का एक शहर है जमशेदपुर, उसकी स्थापना इन्हीं के नाम पर की गई है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा जो आज का दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? तो दोस्तों किन स... हमारा क्वेश्चन है किन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है, तो हम पढ़ लेते हैं कि किन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है। तो दोस्तों भारत के छह राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है। एक तो कर्नाटक हो गया दोस्तों, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश, इन तीन राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है। उसके बाद दोस्तों बिहार में है, बिहार में है, और उसके बाद दोस्तों तमिल अगर बात करें तो आंध्र प्रदेश में द्विसदनीय विधानमंडल है, और उसके बाद दोस्तों तेलंगाना में, तेलंगाना, बिहार और आंध्र प्रदेश ये तीन राज्य, और कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश ये छह राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है। इसका तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है तो मध्य प्रदेश में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर दोस्तों कर्नाटक की राजधानी की बात करें तो बेंगलोर होती है, और महाराष्ट्र की मुंबई, और उत्तर प्रदेश की लखनऊ, मध्य प्रदेश की दोस्तों भोपाल होती है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने राज्यों में समुद्र तट हैं? तो दोस्तों हमारे चैनल पर जियोग्राफी की क्लासें मानचित्र के द्वारा विश्लेषण किया जाता है, उसमें ये क्वेश्चन बताया गया है बहुत विस्तृत तरीके से। आप लोग एक बार चैनल पर जाकर उन क्लासों को देखें, जिससे आपकी तैयारी को और भी मजबूती मिलेगी। तो बहुत ध्यान से दोस्तों देखते चलना है। आपको बताते हैं कि भारत में कितने राज्यों में समुद्र तट है, तो इसका आंसर नौ हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा, नौ। अब इसमें दोस्तों नौ राज्य कौन से हैं? अगर हम गुजरात से स्टार्ट करें तो दोस्तों आप जानते हैं कि गुजरात का तट सबसे लंबा तट है, जिसकी सीमा सोलह सौ मीटर, सोलह सौ किलोमीटर लगती है, तटीय सीमा लगती है दोस्तों, सबसे ज़्यादा लगती है गुजरात। उसके बाद दोस्तों महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र आ जाएगा। अगर महाराष्ट्र के नीचे हम आएंगे तो दोस्तों कर्नाटक, कर्नाटक के बाद दोस्तों गोवा, और गोवा के बाद दोस्तों आ जाएगा केरल, और केरल के बाद दोस्तों तमिलनाडु, और तमिलनाडु के बाद दोस्तों उड़ीसा आएगा, और उड़ीसा के बाद दोस्तों आंध्र प्रदेश, और उसके बाद पश्चिम बंगाल। तो ये नौ राज्य हैं जिनमें तटरेखा है। और अगर सबसे ज़्यादा तटरेखा वाली बात की जाए तो दोस्तों गुजरात राज्य की होगी, और अगर हम बात करें सबसे कम तो गोवा राज्य की 101 किलोमीटर की जो तटरेखा है वो गोवा राज्य की है, 101 किलोमीटर। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं कि ताजमहल को किस प्रदूषण से खतरा उत्पन्न हो रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड से ताजमहल के प्रदूषण को खतरा हो रहा है। दोस्तों SO2 जो है वातावरण में उपस्थित जल के अणुओं के साथ अभिक्रिया करता है और सल्फ्यूरिक अम्ल बनाता है, और इसीलिए ये दोस्तों ताजमहल में प्रदूषण के लिए खतरा है। और ये SO2 दोस्तों वहाँ स्थित मथुरा रिफाइनरी के कारण SO2 अधिक हानिकारक होता जा रहा है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों है तेरहवां, प्रसिद्ध मोहिनीअट्टम किस राज्य में विकसित नृत्य शैली है? तो दोस्तों मोहिनीअट्टम आप जानते हैं केरल का एक शास्त्रीय नृत्य है केरल का दोस्तों। और अगर भारत के शास्त्रीय नृत्यों की बात करें तो भारत में आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। उसमें दोस्तों केरल में मोहिनीअट्टम और कुचिपुड़ी, दोस्तों मोहिनीअट्टम और कथकली केरल के शास्त्रीय नृत्य हैं। उसके बाद अगर हम तमिलनाडु राज्य की बात करें तो दोस्तों आप जानते हैं कि तमिलनाडु में भरतनाट्यम और कर्नाटक में दोस्तों कर्नाटक का कोई भी शास्त्रीय नृत्य नहीं है, लेकिन हम आपको आठ बता देते हैं जो भारत के हैं। तो दोस्तों मोहिनीअट्टम और कथकली ये दो हो गए, मोहिनीअट्टम और कथकली। उत्तर भारत का आप जानते हैं कि कथक है, कथक हो गया है दोस्तों, तीन हो गए। उसके बाद दोस्तों कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों ओडिसी और उसके बाद मणिपुरी दोस्तों, मणिपुरी के बाद में सत्रिया, और ये हमारे आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। तो उसके बाद दोस्तों अगर हम कर्नाटक की बात करें तो एक लोक नृत्य है कर्नाटक का यक्षगान, बहुत पूछा जाता है परीक्षाओं में यक्षगान। तो आप आठ शास्त्रीय नृत्य हैं भारत के, और आठ शास्त्रीय नृत्य दोस्तों कौन कौन से हैं? मोहिनीअट्टम कथकली केरल के, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर और ओडिसी ओडिशा का, और सत्रिया असम का, और कथक जो है वो उत्तर भारत का है, और दोस्तों भरतनाट्यम तमिलनाडु का। दोस्तों कथक कथक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उत्तर भारत का एकमात्र है। और उसके बाद पंडित बिरजू महाराज जिनका हाल ही में निधन हुआ है दोस्तों, ये इसी से संबंधित थे दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ है? दोस्तों हमारे चैनल पर हिस्ट्री की क्लास चल रही है, उसमें ये टॉपिक पढ़ाया जा चुका है कि कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ। तो दो सौ इकसठ बीसी में हुआ दोस्तों। और कलिंग का युद्ध के समय कलिंग की राजधानी तोसली थी, और कलिंग युद्ध उस समय कलिंग का शासक जो था वो नंदराज था, और कलिंग विजय अशोक अशोक ने दोस्तों कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ बीसी में किया था और तो कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया था। तो इसका आंसर दो सौ इकसठ बीसी हो जाएगा, यानी ईसा पूर्व दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से क्या भारत और श्रीलंका को विभक्त करता है? तो दोस्तों भारत और श्रीलंका को कौन सा विभक्त करता है? मैकमोहन, पाक जल डमरू मध्य, इनमें से कौन सा हो जाएगा दोस्तों? पाक जल डमरू मध्य जो है वो भारत और श्रीलंका को अलग करता है। और अगर हम मैकमोहन की बात करें तो दोस्तों मैकमोहन है वो भारत चीन के बीच सीमा रेखा है, और पाक जल डमरू भारत और श्रीलंका को अलग करता है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? दोस्तों आप जानते हैं कि हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है, तो हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है। और अगर हम सिंधु नदी की बात करें तो मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे है, और भोगवा दोस्तों लोथल नदी, लोथल दोस्तों भोगवा नदी के किनारे लोथल शहर स्थित है, रावी नदी के किनारे हड़प्पा और सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदड़ो और हिंडन, ये दोस्तों आलमगीरपुर जो उत्तर प्रदेश मेरठ में पाया जाता है वो हिंडन नदी के किनारे स्थित है। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का पहला पहला बजट किसने पेश किया? तो दोस्तों आप जानते हैं कि स्वतंत्र भारत का पहला बजट छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को षणमुखम शेट्टी ने पेश किया था। और उसके बाद अगर हम जान मथाई की बात करें दोस्तों तो स्वतंत्र भारत का पहला बजट षणमुखम शेट्टी ने कब पेश किया दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस को। उसके बाद दोस्तों हमारे ऑप्शन है जान मथाई। जान मथाई ने दोस्तों 1950 में गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट पेश किया था। गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट 1950 में जान मथाई ने पेश किया। और अगर जेम्स विल्सन की बात करें दोस्तों तो वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में इन्होंने पहला बजट पेश किया था। वायसराय की कार्यकारिणी में पहला बजट प्रस्तुत किया था जेम्स विल्सन ने। और बलदेव सिंह आप जानते हैं कि रक्षा मंत्री थे दोस्तों, स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन अट्ठारहवां क्वेश्चन है, सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है। तो दोस्तों सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता की अगर बात करें तो हमारा ऑप्शन है पोलोनियम, क्लोरीन, फ्लोरीन और ऑक्सीजन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा क्लोरीन। क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होती है। और अगर पोलोनियम की बात करें तो दोस्तों सबसे ज़्यादा समस्थानिक वाला तत्व पोलोनियम है। और अगर फ्लोरीन की बात करें तो दोस्तों सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन की होती है। दोस्तों विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन की होती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्लोरीन की होती है और पोलोनियम सबसे ज़्यादा समस्थानिक होते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, हम अभी थोड़ी देर पहले इसी इसी दोस्तों प्रैक्टिस सेट में हमने चर्चा की है कि पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका आंसर आप लोग बताइएगा। हम आपको बताए देते हैं कि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है और 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। दोस्तों 11 जुलाई को, 11 जुलाई की अगर बात करें दोस्तों तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। उसके बाद हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलते हैं जो हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित किया गया है? दोस्तों ये क्वेश्चन हमने बहुत बार आपको पढ़ाया है, संविधान की क्लासें जो हमारे चैनल पर चल रही हैं एक बार जाकर उन्हें देखें और संविधान सभा टॉपिक अगर डालेंगे तो पूरा संविधान सभा से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की हमने प्रैक्टिस भी की थी। तो दोस्तों आप जानते हैं कि 9 दिसंबर 1946 की संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई, जिसमें संविधान सभा ने अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया। फिर 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की बैठक हुई, जिसमें स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। 13 दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में। 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया था। दोस्तों हमारा क्वेश्चन है कि पारित कब किया गया, तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव पारित कर दिया गया। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके, और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले 20 क्वेश्चनों के साथ इसी तरीके से आपकी तैयारी को मजबूत कराते हुए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।